कि हलो फ्रेंड्स कुद बॉर्निंग आज हम करेंगे अर्थमेटिक दस मिनट में दस कोश्चिन यह हमारा टार्गेट है चलिए शुरू करते हैं स्टार्ट करने से पहले बोलता हूं या सेशन को फोड़ा सा लाइक कर दो शेयर कर दो कमेंट कर दो सब कुछ करो लाइक करो श टार्गेट है 10-10 मिनट में 10 सेवाल गायली पर आप सब का स्वागत है यह हमारा express course है इस इस अप्राइस बाइस बेस्ट गॉझ इन इंडिया और यह अपका प्राइज है यह मैं हूं और यह सारी चीज है मेरी, you can connect with me सबस्वाल सब से पहला सवाल आपके सामने आ गया pqr started a business by investing this is this one year okay sorry guys after one year p withdraw 5000 and q invested in 991 year ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ऐसे सवाल को तुरंत निप्टा दो कैसे हर जंग है तीन है तीन जुरू गाइब करो हुए ठीक है ओके यहां भी तीन जुरू गवाइब को और 5 से हर कोई कट भी रहाए 5 से काट तो यहां आपका 11 आ गया यहां आपका 13 आ गया और इधर उन आज जाएगा इधर आपका 2 आजएगा इधर आपका 3 आ अब question कहतम हो गया मैंने यहां लिखा P मैंने लिखा Q मैंने लिखा R P कितना है 10 3 के लिए लेकिन बाद में P ने विड्रॉ किया एक एक साल बाद ना दो साल के लिए तो 10 इंटू 3 माइनस 1 इंटू 2 यह था जी पहला क्यों की बात करते हैं क्यों ने 11 लगाया 3 के लिए लेकिन बाद में उसने क्या किया गिया गया क्यूं इन्वेस्टेट दोसने एड़ गया 2 साल के लिए प्लस 2 ईंटू 2 अब रही बात आर की आर ने 13 लगाया 3 के लिए उसके बाद आर ने विड्रॉ किया 3 तेंविड्रो किया कितने महिने लिए एक साल के लिए क्यों कि आप्टर वन मोर यह तो यह आपका 30 माइनस 2 28 33 प्लस 4 37 39 माइनस 3 36 देखो कितना असानी से हो गया इसको प्लस करो 30 20 85 68 75 26 101 101 की वैल्यों अच्छा कहीं स्क्रीन पे तो नहीं आ रहा ना ठीक है 101 की वैल्यों कितनी है 54540 137 की वैल्यों कितनी होगी 1015 जा 505 फिर 4444 जा तो मेरे पास आया 540 इंटो 37 अब 3 से मल्टिप्लाइगरो ट्रिपल इंटो 180 और बस मल्टिप्लाइगरो कर लो तो अठारेगर नटार नो ठारेगर नटार एक उननेस वन नाइन नाइन जीरो अपसट शी विल विल बीडर राइट आंसर खतम सिंपल तरीके से एक मिनट से भी कम टाइम में हो गया मतलब ABC किसी काम को 10 दिन में करते हैं ए उसी काम को 24 दिन में करता है और भी उसी काम को 30 डिन में करता है यहां 120 आएगा यहां 12 आएगा यहां से कितनी होगी यह तो बारा माइनस नाइन देट इस थ्री त्वेल बाई थ्री यानि फोर डेज में और ली यह सवाल हो जाएगा अगला सवाल प्रॉफिट अंड भाई कि अ कॉर्पोरेशन इस डिस्ट्रीबूटेट एमंग टोटल ओफिसर्स एंड क्लरक इंदर इशू नंबर ओफ ओफिसर्स सिक्स्टी है इनको 35,000 मिल रहा है तो ओफिसर्स को कितना पैसा मिल रहा है यह देखो तो इक काम करो इसका डबल कर दो 70,000 इसका हाप कर दो तो 3 तो 21 आया गया ठीक है तो एहां सबलो 7 का मतलब 21 तो 5 का मतलब 15 तो 21 प्लस 15 36 खतम देख लो ना यह शब्द जो नहीं पड़ेगा ना यह वाला उसका गलत होगा 100 परसेंट आंसर कितना है का 36 चलिए अगला सवाल देखते हैं जॉन्स प्रिजेंटेज इस थ्री बाइट अफिस म अथिए प्रसंय सबीड़र ढि मर प्रिजेंटेडेर High Rॉन इस नोन डहीं एट जॉन्स अंभट अगए 3 ए तो मा इ। 22 दो जॉन्स फर्हेट चान यह 1 टीजेंट प्रदेख प्रदасьन जॉन्स जॉनस अंप्रद फ्रहें का सथ गट जॉन्स गष्प्रदेट्टिश्य का and mother is 16 and 7 now ma should be same here also so let's make it same 16 16 so it will be like 6 16 and 7 but difference is 4 so your difference is 1 1 means 4 now what do you want what is the percentage of John to John is this so that is 24 answer will be 24 it's a single line question I hope everybody got that tell you let's see the next one okay length it 5% per annum and the length it 3% the total interest 4 years was this in 4 years this is the simple interest I can solve it orally also like that 3% for everywhere so 3 5s are 15 3 8s are 24 255 total and in 4 years 1500 so in 2 years 7500 750 and in 1 year it means divide just by 4 so 750 half 3 75 so extra is what 120 and it is because of that and extra is 2 percent 2 means 120 so 100 means 6000 okay so 5 percent is 6000 that is your answer I solved it orally okay but if you want to like if you like I use this method I'm now explaining how did I solve it I write 3 percent here and 3 plus 2 percent here total 8500 33 percent of 8500 you got 3 5 is a 15 3 is a 24 255 that's it but total interest was 1500 in 4 years so in 1 year that will be 375 and 375 minus 255 that is what we calculated 120 and it is because of this 2 percent 2 percent means 120 so 100 percent means 6000 otherwise you can do one more thing guys you can do one more thing you can use a allegation in this question like this you will get the answer like I'm telling you 5 here 3 here 5 here 3 here what will you say like in 4 years you complete it you divide it you got the like percentage here you will see the answer and how to calculate percentage like 1500 upon 4 into 8500 into 100 it will a time-taking process but I like this one so you decide by yourself the best else is to camera 180 this and another at this if the cost prices of the two camera like this so what to do let's let's take list hundred and two hundred one at fifty forty five percent loss it means loss of forty five other at thirty percent profit thirty percent profit it means thirty to the sixty so that is fifteen upon three hundred in two hundred overall five percent profit will be the answer okay now let's talk about this peak you are entering into partnership by investing sixty after five months we withdraw thirty percent same question is here we have solved one more question in the first so you just it's your kind of homework okay let's say the next one the present is of Raji is equal to Vasus is after 15 years hence this means Raji and Vasu so Vasu difference is 15 5 years ago 5 years ago 5 years ago Vasu and Raji's ratio 5 is to 8 it means they are always this is difference so there is 3 3 means 15 1 means 5 so Vasu 5 means 25 but it is 5 years ago but now he is 30 years answer will be 30 30 years your answer is 30 years guys okay that is your answer i think we have done it how many questions are remaining okay let's see eight men can complete a work in 12 days four one can complete one two two and ten children can complete the same one 24 days okay this is good okay i should write here eight m into 12 is equal to four women into 48 is equal to 10 c into 24 you know how many days can 10 men 10 men 4 women and 10 children can complete the work so guys what we can do divide by 12 everywhere you get 8 here you get 4 w into 4 you get 10 c into 2 so you divide by 4 everywhere yes so you get 2 m is equal to 4 w is equal to 5 c okay what to do let's place only m here okay so i am taking m here also on the place of 10 m that is 10 m on the place of 4 w put 2 m so that is 12 m on the place of 5 10 c put 4 m because 5 c 2 m so that is what 4 m 10 m 4 m 10 m 2 m 12 m 4 m 16 m into x is equal to 8 m into 12 12 mm cancel 16 6 96 or x is equal to 6 that is your answer i think answer should be x 6 will be the answer next let's see the next one okay the dimensions of an open container are 180 and 46 its thickness is this if one cubic centimeter of metal used in the box is weight 1 gram find the weight of the container okay so let's talk about the external if we talk about the external like volume will say like 600 into 80 into 46 this is external right okay if you take out thickness if you take out thickness the volume will be okay like 6 and 6 like 12 so 100 minus 12 that is 88 80 minus 12 that is i think 68 and 46 minus 12 that will be 46 minus 12 that will be 34 okay guys so it is something okay okay here x again and 46 centimeter dimension is open open okay if one cubic centimeter measured metal used in the box now what you do find the difference and divide by like this area you will get the answer if you find out the difference and divide by it one second 46 centimeter okay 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 and one more thing guys one more okay this is the last question so so do one thing take it as a homework so i have given you two questions homework try to solve it use the concept use the concept you know like you have to find out the external volume you have to find out the internal volume and subtract that divide by the weight of the container you will get the answer so thanks for watching guys take care everyone like the session if you think this is good and you can also say this and this thank you for being here take care bye thank you